नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, श्रेयस विद्यालय, हिंदी माध्यम। आज मैं पहली कक्षा में गणित में प्रकरण नंबर सात, माप पढ़ाऊँगी। तो हम बात करते हैं लंबा छोटा। तो यहाँ में चित्र दिया है, उसमें कौन सा चित्र लंबा है और कौन सा चित्र छोटा है, वो हमें बताना है। तो ये जो पहला चित्र है, उसमें ये छोटा है और ये लंबा है। ये चित्र है, इसमें ये लंबा है और ये छोटा है। अब हमें बोला है, लंबे पर राइट का निशाना लगाइए। तो यहाँ चित्र जो है, उसमें लंबा जो है, उसके ऊपर हमें राइट का निशाना लगाना है। तो ये लंबा है। ये चित्र में ये लंबा है तो उसके ऊपर हम राइट का निशाना लगाएँगे। अब हमें बोला है, छोटे पर राइट का निशान लगाइए। तो यहाँ में ये चित्र दिया है, उसमें छोटा कौन है तो उसके ऊपर हमें राइट का निशान लगाना है। तो ये छोटा है। ये चित्र है, उसमें ये वाला छोटा है तो हम उसके ऊपर राइट का निशान लगाएँगे। अब बोला है सबसे लंबा, सबसे छोटा। तो यहाँ में तीन चित्र दिया है, वो तीनों में सबसे लंबा कौन है और सबसे छोटा कौन है। तो ये चित्र सबसे लंबा है और ये चित्र सबसे छोटा है। अब बोला है सबसे लंबे पर राइट का निशान लगाइए। तो यहाँ में तीन चित्र दिया है, उसमें सबसे लंबा जो है उसके ऊपर राइट का निशान लगाना है। तो ये सबसे लंबा है। अब ये चित्र दिया है, उसमें भी हमें सबसे लंबा जो है उसके ऊपर राइट का निशान लगाना है। तो ये सबसे लंबा है। अब बोला है सबसे छोटे पर राइट का निशान लगाइए। तो यहाँ में चित्र दिया है, उसमें सबसे छोटा जो है उसके ऊपर निशान लगाना है। तो ये सबसे छोटा है। अब हम बात करते हैं ऊँचा छोटा। तो यहाँ ये चित्र दिया है, उसमें ये ऊँचा है और ये छोटा है। ये चित्र में ये ऊँचा है, ये छोटा है। अब बोला है ऊँचे पर राइट का निशान लगाइए। तो ये चित्र है पहला, उसमें ऊँचा है, ये ऊँचा है, तो उसके ऊपर हम राइट का निशान लगाएँगे। ये चित्र में जो ऊँचा है उसके ऊपर हम राइट का निशान लगाएँगे, तो ये ऊँचा है।
अब बोला है छोटे पर राइट का निशान लगाइए। तो ये चित्र दिया है, इसमें छोटा कौन है? तो ये है, तो उसके ऊपर हम राइट का निशान लगाएंगे। इसमें छोटा ये है, तो उसके ऊपर हम राइट का निशान लगाएंगे। अब हम बात करते हैं सबसे ऊंचा सबसे छोटा। तो यहाँ हमें ये चित्र दिया है, उसमें सबसे ऊंचा कौन है और सबसे छोटा कौन है। तो ये तीनों चित्रों में सबसे ऊंचा ये है और सबसे छोटा ये वाला चित्र है। ये पेड़ के चित्र दिया है, उसमें सबसे ऊंचा ये है और सबसे छोटा ये है। अब हमें बोला है सबसे ऊंचे पर राइट का निशान लगाइए। तो ये तीनों चित्र है, उसमें सबसे ऊंचा जो है उसके ऊपर हमें राइट का निशान लगाना है। तो ये सबसे ऊंचा है। अब बोला है सबसे छोटे पर राइट का निशान लगाइए। तो ये तीनों चित्र में सबसे छोटा ये है, तो इसके ऊपर हम राइट का निशान लगाएंगे। तो विद्यार्थी मित्रों, आपको यहाँ तक नोटबुक में और किताब में लिखना है।